Hello students, a very good morning. I am your teacher from Sanskriti Gurukulam School. How are you students? I hope you all are fine. Today I am going to take up subject Hindi. Hindi व्याकरण में आज हम पढ़ेंगे विराम चिन्ह पंक्चुएशन मार्क्स क्या पढ़ेंगे? पंक्चुएशन मार्क विराम चिन्ह जानते हैं बेटा आप क्या होते हैं? जैसे कि अल्प विराम पूर्ण विराम प्रश्न सूचक विस्मय बोधक अब इन्हीं को बोलते हैं फुल स्टॉप जो आप इंग्लिश में लगाते हैं फुल स्टॉप अल्प विराम होता है कॉमा क्वेश्चन मार्क होता है, प्रश्न सूचक और विस्मय बोधक एक्सक्लेमेटरी मार्क। आइए हम इनके बारे में थोड़ा सा जानेंगे और समझेंगे कि ये चीज़ कहाँ पर कब लगी जाती है, ओके? तो स्टार्ट करते हैं, हमारा चैप्टर का नेम है विराम चिन्ह। पहले लिखा है नीरज, रुको मत जाओ। सिमरन, रुको मत जाओ। इन दोनों में बहुत अंतर है। रुको मत जाओ मतलब वो उसको रोक रही है कि रुको मत जाओ, लेकिन सिमरन क्या बोले, रुको मत जाओ मतलब वो ये बोले कि यहाँ पर बिल्कुल मत रुको और यहाँ से जाओ। दोनों में अंतर हुआ ना। ऐसे ही यहाँ पहले वाक्य में कहा गया है कि रुक जाओ यानी जाना मत, दूसरे वाक्य में कहा गया है कि रुको नहीं चले जाओ। दोनों वाक्यों के अर्थों में बहुत अंतर है। क्या आप समझ रहे हैं कि यह अंतर क्यों है? इन वाक्यों को बोलते समय अलग अलग जगह विराम से अर्थ अर्थ में अंतर आ गया है। विराम का अर्थ है ठहरना या रुकना। आपको भी पता है, हम बोलते हैं कि आप यहाँ विराम कर लीजिए, तो विराम का अर्थ है ठहरना या रुकना। आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि विराम का अर्थ क्या है, तो आप बोलेंगे ठहरना या रुकना। विराम चिन्ह वाक्य के अर्थ को समझने में हमारी मदद करते हैं। बोलते, पढ़ते या लिखते समय विचारों को स्पष्ट करने के लिए हम बीच बीच में रुकते हैं। रुकने की इसी प्रक्रिया को बीच बीच में किसी विशेष चिन्ह के द्वारा दिखाया जाता है। विराम चिन्ह के वाक्य में अर्थ मतलब हमारी इसलिए मदद करते हैं विराम चिन्ह, जैसे हम बोलते पढ़ते समय हमारे विचार को स्पष्ट करना हो तो हम बीच बीच में रुकते हैं। रुकने की इसी प्रक्रिया को बीच बीच में किसी विशेष चिन्ह के द्वारा दिखाया जाता है। इस प्रकार अर्थ को स्पष्ट करने के लिए हम वाक्य के बीच में या आखिर में रुकते हैं। रुकने का संकेत देने वाले चिन्ह विराम चिन्ह कहलाते हैं। रुकने का संकेत देने वाले चिन्ह क्या कहलाते हैं बेटा? विराम चिन्ह कहलाते हैं, जिनको बोलते हैं पंक्चुएशन मार्क्स, इंग्लिश में बोलते हैं पंक्चुएशन मार्क्स। उसके बाद कुछ विराम चिन्ह निम्नवत हैं। यहाँ पर देखिए कुछ विराम चिन्ह हैं वो जो निम्नवत हैं। हम जानेंगे कि आइए हम जानेंगे कि पूर्ण विराम, अल्प विराम, प्रश्न सूचक, विस्मय बोधक, ये सारी चीज़ें कब यूज़ की जाती है, मतलब कब लगाई जाती हैं। पूर्ण विराम का यूज़ आपको पता है, वाक्य समाप्त करने पर लगाया जाता है। ये आपको अच्छे से पता है। हम जब हमारा पूरा वाक्य समाप्त हो जाता है, कोई हम क्वेश्चन लिखते हैं, क्वेश्चन के बाद हमारा आंसर पूरा फिनिश होता है, तो हम उसके बाद पूर्ण विराम लगाते हैं या नहीं? तो ऐसे ही जैसे मोहन खाना खाता है या फिर मोहन गाना गाता है, ये बात पूरी हो चुकी है, उसके बाद हमने क्या लगाया? पूर्ण विराम। ऐसे ही बहुत सारे हैं, जैसे मैंने बोला कि यह मेरी स्कूल बस है, उसके बाद ये बात पूरी कंप्लीट हो गई तो ये क्या हुई हमारा? पूर्ण विराम। ऐसे ही बहुत सारे उदाहरण हैं। संगीता ने गीत गाया, तो संगीता ने गीत गाया, पूरी बात खत्म हो गई, तो ये किसमें आ गया? पूर्ण विराम लग जाता है। अब नेक्स्ट है हमारा पूर्ण विराम, आपको समझ में आ गया होगा बेटा कब यूज होता है, वाक्य समाप्त करने पर लगाया जाता है। देन सेकंड है अल्प विराम, बहुत कम समय के लिए रुकने पर लगाते हैं, जैसे दीदी, कविता और नेहा पढ़ती हैं। अगर हम किसी दो तीन लोगों का इकट्ठा नेम मेंशन कर रहे हैं तो उस जगह पर हम क्या लगाते हैं? अल्प विराम। या हम कोई बात बोल रहे हैं रुक रुक कर, वो हमारे बहुत कम समय के लिए रुकने के लिए लगाते हैं, उसे हम अल्प विराम कहते हैं। जैसे मोहन, राहुल, सोहन, इन तीनों के बीच में क्या लगाएंगे हम? कॉमा, यानी अल्प विराम। इंग्लिश में बोलते हैं इसको कॉमा। पूर्ण विराम को बोलते हैं फुल स्टॉप एंड अल्प विराम को बोलते हैं कॉमा। तो आपको समझ में आया होगा पूर्ण विराम और अल्प विराम में अंतर। देन अब है हमारा प्रश्न सूचक। प्रश्न सूचक क्या होता है? प्रश्न पूछने पर लगाते हैं। जैसे मैंने आपसे पूछा है तुम कहाँ जा रहे हो, अगर मैंने आपसे कोई प्रश्न पूछा है तो उसके पीछे क्या लगता है? प्रश्न सूचक, उसे बोलते हैं क्वेश्चन मार्क। क्या बोलते हैं बेटा? क्वेश्चन मार्क। जैसे तुम मेला देखने कब जाओगे, तो इसमें हमने उससे क्वेश्चन पूछा है तो वो क्या लग गया? प्रश्नवाचक, प्रश्न सूचक लग जाएगा। तो पूर्ण विराम, अल्प विराम, प्रश्न सूचक आपको समझ आया। अब आखिरी है हमारा विस्मय बोधक। विस्मय बोधक देखिए कैसा चिन्ह है, एक्सक्लेमेटरी मार्क होता है। खुशी, दुख, आश्चर्य आदि भाव को प्रकट करने के लिए लगाते हैं। जैसे मैंने बोला हाय अचानक से ये क्या हो गया, तो उसमें हम किसमें एकदम से क्या हुआ, उसमें दुख हुआ। हम बोलेंगे वाह इतना सुंदर फूल, तो ये किसमें आ जाएगा? खुशी में। आश्चर्य से अरे ये कब हुआ, हमें तो पता ही नहीं चला, तो ये किसमें आ जाता है बेटा? ये हो जाता है हमारा आश्चर्य में। इन तीनों के भावों को प्रकट करने के लिए हम विस्मय बोधक का मार्क लगाते हैं। जैसे शाबाश तुम कक्षा में प्रथम आए, उसने अपनी खुशी जाहिर की ना कि शाबाश तुम कक्षा में प्रथम आए। किसी ने उनसे उस किसी बच्चे को बोला शाबाश तुम कक्षा में प्रथम आए हो, तो उसमें उसकी खुशी जाहिर करने के लिए उन्होंने विस्मय बोधक लगाया है। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको समझ में आया होगा कि विराम चिन्ह का मतलब क्या होता है, विराम चिन्ह का अर्थ क्या होता है, विराम चिन्ह क्यों यूज़ किया जाता है, कहाँ लगाया जाता है, पूर्ण विराम, अल्प विराम, इन चारों के देखिए चिन्ह भी बने हुए हैं। पूर्ण विराम के लिए पूरा ये बना हुआ है, अल्प विराम के लिए ये है, प्रश्न सूचक के लिए क्वेश्चन मार्क और विस्मय बोधक के लिए एक्सक्लेमेटरी मार्क। ओके स्टूडेंट, अब हम आते हैं नेक्स्ट पेज पे, जो हम इसकी क्या करेंगे बेटा, एक्सरसाइज करेंगे। ओके, ये है हमारी एक्सरसाइज। सही उत्तर पर सही चिन्ह का निशान लगाइए। पहला क्वेश्चन है, विराम चिन्हों का प्रयोग क्यों किया जाता है? भाव अभिव्यक्त को स्पष्टता लाने के लिए, सुंदर लेखन के लिए या फिर वाक्य की सजावट के लिए? इसका आंसर है भाव अभिव्यक्त में स्पष्टता लाने के लिए। ओके, देन सेकंड है, वाक्य के बीच में बहुत कम समय रुकना हो तो किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? इसका आंसर है, मैंने आपको बताया था क्या होता है, अल्प विराम। आंसर क्या है इसका? अल्प विराम। अब दिए गए विराम चिन्हों के नाम लिखिए। देखिए जो ऊपर देखिए मैंने आपको बताया था एक्सक्लेमेटरी मार्क जैसे ये बना हुआ है, इसको बोलते हैं विस्मयबोधक चिन्ह। उसके बाद है प्रश्नवाचक चिन्ह, ये क्वेश्चन मार्क वाला बना हुआ है, प्रश्नवाचक चिन्ह है। क वाला है हमारा विस्मयबोधक, ख है योजक चिन्ह। ये इसमें हमें अभी विराम चिन्ह में बताया नहीं गया था, बट इसको हम बोलते हैं योजक चिन्ह। इसको हम डैश लगाते हैं बीच में, कोई भी चीज़ लिखते हैं उसके बीच में, शब्दार्थ के बीच में डैश लगाते हैं बीच में, तो ये योजक चिन्ह होता है। तीसरा हमारा प्रश्नवाचक चिन्ह, चौथा है हमारा पूर्ण विराम चिन्ह, देन आखिरी है अल्प विराम चिन्ह। आपको पांचों चिन्ह समझ में आए होंगे कि कहाँ पर क्या यूज़ किया जाता है। दिए गए वाक्यों में उचित स्थान पर विराम चिन्ह लगाइए। आप कहाँ, देखिए इसमें ये चिन्ह लगे नहीं हुए थे, लेकिन मैंने आपको ये चिन्ह सारे लगाए। आप कहाँ जा रहे हो, तो इसमें प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है ना, क्वेश्चन पूछा गया। बाजार से थोड़ा थोड़ा रुकने के लिए आलू, प्याज, टमाटर, मतलब इन तीनों के बीच में हमने क्या लगाया, अल्प विराम, और बैगन लाने हैं। फिर उसके बाद जब बात खत्म हो गई तो पूर्ण विराम लग गया। वाह आप तो समय पर आ गए। वाह मतलब ये हमारा क्या हो गया, विस्मयबोधक चिन्ह। आप तो समय पर आ गए, तो उसमें बात खत्म हो गई तो पूर्ण विराम भी लग गया। पूर्ण विराम तो ज़्यादातर हर एक मतलब सेंटेंस के ख़त्म होने के बाद ही लगाया जाता है। सुख दुख जीवन का हिस्सा है। सुख और दुख इनके बीच में हमने क्या लगाएंगे, योजक चिन्ह। देखो सुख और दुख के बीच में डैश लगाया छोटा सा, ये क्या है, जीवन का हिस्सा है। उसके बाद पूर्ण विराम। अब चौथा, अनुच्छेद को ध्यानपूर्वक पढ़िए और विराम चिन्ह लगाकर दोबारा से लिखिए। देखिए मैंने यहाँ पर, ये आपका होमवर्क है, आपको क्या करना है। देखिए मैंने यहाँ पर समय कभी रुकता नहीं, उसके बाद अल्प विराम लगाया। समय का पालन करने वाला जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में सफलता प्राप्त करता है, पूर्ण विराम। क्या आप जानते हैं, प्रश्नवाचक, समय धन से नहीं अधिक भी मूल्यवान है, तो ये हो गया पूर्ण विराम। अब ये जो बात लिखी हुई है, जैसे मैंने जहाँ कॉमा लगाया सेम वैसे ही आपको इन चारों लाइन में लिखना है सुंदर हैंड राइटिंग में। और आपको इसके प्रश्न उत्तर नहीं है, बट आपको मैंने इसकी एक्सरसाइज भी समझा दी कि पूर्ण विराम चिन्ह कहाँ कब क्यों यूज़ किया जाता है। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आपको समझ में आया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी। अब आपको चैप्टर को एक बार रीड करना है और अच्छे से सुंदर हैंड राइटिंग में लिखना है। Okay students, so thank you so much. Stay home, stay safe. घर पर रहें, सुरक्षित रहें।